देखे लोगसबा चुनाव में बीजेपी को सबसे बड़ा दर्द उत्तर प्रदेश में मिला है 2019 के मुकाबले बीजेपी की 29 सीटे घट गई है और आखिरकार इस बुरे प्रदर्शन की वज़ा क्या रही है अब इसे लेकर मंतन का दौर भी शुरू हो गया है यूपी बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भुपेंदर चौधरी दिल्ली पहुँच रहे है जहां वो शीर्ष्ट नेत्रत उससे हार का फीडबैक शेर करेंगे लोगसबा चुनाव में बीजेपी को अगर सबसे बड़ा जटका कहीं लगा तो बूहे उत्तर प्रदेश यूपी में बीजेपी को 2019 के मुकाबले 39 सीटों का नुकसान शेलना पड़ा यूपी में बीजेपी के वोड शेयर में काफी गिरावट आई लिहाज़ अब यूपी को लेकर बीजेपी आक्शन मोन में आ गई है और हर पर मन्थन शुरू कर दिया है यूपी में हुई बीजेपी की हार को लेकर समीशा और विमर्ज का दौर शुरू हो गया है यूपी बीजेपी के अध्यक्ष बूपेंदर शौदरी दिली पहुँच गए है बुपेंद शौधरी हार के कारणों पर केंजर नितिस को अपना फीडबाक शेयर करेंगे वही यूपी में खराप रदर्शन को लेकर बीजेपी में भीतर घाद की बाते भी उठने लगी है आपको बता दें कि 2019 में यूपी में बीजेपी को 62 सीटे मिली थी जबकि इस बार सर्क 33 सीटे ही हासल हो पाई जबकि वोड़ शेयर करीब 50 फीसदी था वही इस बार बीजेपी का वोड़ शेयर लुड़क कर 41.37 फीसदी बना गया 2019 के मुकाबले इस बार 8.56 फीसदी की गिराबट आई जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर ढाई पे आए बपीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए और ये हैं इनकी बहू पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गौन जब ये करें अपना फेवरिट शो फ्री टाइम पे आउन इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे